dYdX decentralise exchange पर आप किस प्रकार अपने वॉलेट से एक्सचेंज पर फंड Deposit करेंगे। इसके अलावा अगर आप टेस्ट नेट पे trading करना चाहते हैं, यानी कि रियल पैसे से trading नहीं करना चाहते, आपको जो डेमो trading के लिए पैसा मिलता है या आप बोल सकते हैं कि आपको जो यूएसडी मिलता है वो किस प्रकार से आप Deposit कर सकते हैं, एक ही वीडियो में दोनों प्रोसेस मैं आपको एक्सप्लेन करने वाला हूं। उम्मीद करूंगा कि आप सभी को वीडियो अच्छा लगेगा। सबसे पहला स्टेप है आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन के लिंक को फॉलो करना है। जैसे आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन के लिंक को फॉलो करेंगे कुछ इस प्रकार के पेज पे आप आ जाएंगे। यहाँ पे ऊपर आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा कनेक्ट वॉलेट का, नीचे भी आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा कनेक्ट वॉलेट का, जहां पे लिखा होगा connect your Ethereum wallet to deposit funds and start trading. यहाँ पे आपको कनेक्ट वॉलेट का ऑप्शन मिलेगा, इस पे क्लिक करेंगे। इस पे क्लिक करने के बाद में आपके पास जो भी वॉलेट है सिंपली उस वॉलेट का आप यहाँ चयन करेंगे। फॉर एग्जाम्पल आपके एक्सटेंशन में वो जो वॉलेट है वो ऐड नहीं है, सो आप यहाँ पे वॉलेट कनेक्ट के ऑप्शन को यूज करेंगे एंड इस क्यूआर कोड को स्कैन करके आप आसानी से लॉगिन हो सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं मेटामास्क यूज करूंगा, मैं मेटामास्क पे क्लिक करूंगा। मेटामास्क पे क्लिक करने के बाद में यहाँ पे मुझे वेरीफाई करनी होगी ऑनरशिप, इसके लिए मुझे रिक्वेस्ट भेजनी होगी। मेटामास्क पे रिक्वेस्ट आएगी, मुझे साइन इन करना होगा। उसके बाद में वापस से यहाँ पे एक बार और आपको रिक्वेस्ट आएगी, वापस से आपको साइन इन करना होगा। उसके बाद में आपका जो वॉलेट है वो यहाँ पे लॉगिन हो जाएगा। अगर आपको कोई एरर आता है तो वापस से आप एक बार पेज को रिफ्रेश करेंगे, वापस से सेम प्रोसेस आप फॉलो करेंगे। अब सबसे पहले यहाँ पे जानते हैं कि आप किस प्रकार से रियल जो यूएसडी है जो आपके वॉलेट में रखा हुआ है उसको किस प्रकार से Deposit करेंगे। सो उसके लिए आपको यहाँ पे dYdX जो एक्सचेंज है उसका लोगो आपको देखने के लिए मिलेगा। यहाँ पे आपको मेननेट एंड टेस्ट नेट का ऑप्शन मिलेगा। जैसे आप मेननेट पे क्लिक करेंगे सो यहाँ पे आपका मेननेट सेलेक्ट होना चाहिए। अगर टेस्ट नेट सेलेक्ट है तो सबसे पहले मेननेट सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद में नीचे दो ऑप्शन मिलेंगे, Deposit के ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे। Deposit के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद में Deposit page ओपन हो जाएगा। उसके बाद में यहाँ पे एसेट्स की लिस्ट आपको दिखाई देगी। यहाँ पे प्री बिल्ड आपका सेलेक्ट होगा यूएसडी कॉइन, यहाँ क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद में आपको वो कॉइन यहाँ पे सेलेक्ट करना है जो कि आपके वॉलेट में है। फॉर एग्जाम्पल आपके वॉलेट में यूएसडीटी रखी हुई है, सो आपको यहाँ पे टीथर यूएसडीटी का ऑप्शन मिलेगा, इस पे क्लिक करेंगे। इस पे क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पे अमाउंट डालना है कि आप कितना अमाउंट Deposit करना चाहते हैं। फॉर एग्जाम्पल कि आप 500 डॉलर यहाँ पे ऐड करना चाहते हैं या इससे ज्यादा या इससे कम, जितना भी अमाउंट ऐड करना चाहते हैं वो अमाउंट आपको यहाँ पे डालना है। अगर आप यहाँ पे 500 डॉलर से अधिक ऐड करते हैं तो आपकी जो ट्रांजेक्शन फीस है वो यहाँ पे नहीं लगने वाली है। आपकी ट्रांजेक्शन फीस आपको वापस से रिफंड हो जाएगी। आपको उसके बाद में कुछ नहीं करना, जस्ट यहाँ पे अनेबल यूएसडी पे क्लिक करना है। उसके बाद में आपके मेटामास्क में एक कंफर्मेशन रिक्वेस्ट जाएगी। उसके बाद में आपको यहाँ पे कंफर्म करना है। मेरे पास यहाँ पे जो गैस फी है वो नहीं है, मैं यहाँ पे रिजेक्ट पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे ही आप कंफर्म कर देंगे आपका जो फंड है सिंपली वो आपके वॉलेट में यहाँ पे ऐड हो जाएगा। आप जानते हैं कि फ्री में आप पैसे कैसे ऐड कर सकते हैं, उसका थोड़ा सा प्रोसेस बढ़ जाएगा।
सबसे पहले आपको यहाँ पे मेन नेट पे क्लिक करना है, उसके बाद में यहाँ पे टेस्ट नेट पे क्लिक करना है। इस पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे पेज यहाँ पे रीलोड होगा एंड आपका जो वॉलेट है वो डिस्कनेक्ट हो जाएगा। उसके बाद में सबसे पहले आपको मेटामास्क पे क्लिक करना है। अगर आप मेटामास्क यूज कर रहे हैं सो सेम टू सेम आपको जो प्रोसेस है वो फॉलो करना है। अगर आप दूसरा कोई वॉलेट यूज कर रहे हैं तो आपको वहाँ पे नेटवर्क ऐड करना होगा। उसके बाद में आपका जो भी मेन नेट सेलेक्ट है या फिर आप बोल सकते हैं कि जो भी नेटवर्क आपने यहाँ पे ऐड कर रखा है उसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप उसके ऊपर क्लिक करेंगे हो सकता है कि यहाँ पे आपको जो टेस्ट नेटवर्क्स हैं वो देखने के लिए ना मिले। सो आपको क्या करना है, यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा शो हाइड टेस्ट नेटवर्क्स, यहाँ क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद में आपको सेटिंग्स वाले पेज पे ले जाया जाएगा एंड यहाँ पे एक ऑप्शन होगा show test networks. So basically ये ना आपका ऑफ होगा। जैसे ही आपका ये ऑफ होगा सो आपको यहाँ पे जो टेस्ट नेटवर्क्स हैं वो देखने के लिए नहीं मिलेंगे। सो बहुत आसान है उसको अनेबल करना। यहीं पे आपको वापस से क्लिक करना है शो हाइड, इस पे क्लिक करेंगे। उसके बाद में यहाँ पे आपको शो हाइड टेस्ट नेटवर्क वाला जो पेज है उस पे ये ऑफ मिलेगा, आपको सिर्फ ऑन कर लेना है एंड वापस से आप बैक आ जाएंगे एंड यहाँ पे वापस से क्लिक करेंगे, आप देखेंगे कि यहाँ पे आपको नेटवर्क दिखाई दे रहे हैं। अब अगर आप dydx exchange पर डेमो जो यूएसडी है वो ऐड करना चाहते हैं सो आपको यहाँ पे गोरिली टेस्ट नेटवर्क यहाँ पे सेलेक्ट करना होगा। सो आप इस पे क्लिक करेंगे। इस पे क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पे कनेक्ट वॉलेट पे क्लिक करना है। कनेक्ट वॉलेट पे क्लिक करने के बाद में मेटामास्क पे क्लिक करना है। मेटामास्क पे क्लिक करने के बाद में आपको ऑनरशिप वेरीफाई करनी होगी, रिक्वेस्ट करनी है। रिक्वेस्ट करने के बाद में मेटामास्क पे आपको एक पॉपअप आएगा, साइन इन करना है। साइन इन करने के बाद में वापस से आपको एक बार और साइन इन करना होगा। उसके बाद में आप एक बार पेज को रिफ्रेश कर ले। मैं यहाँ पे एक बार पेज को रिफ्रेश कर लेता हूँ। जैसे ही आप पेज को रिफ्रेश करेंगे फर्स्ट लुक कुछ ऐसा आपको देखने के लिए मिल जाएगा। यहाँ पे नीचे आपको दो ऑप्शन देखने के लिए मिलेंगे। Deposit के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। Deposit के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद में आप यहाँ पे 2000 यूएसडी या फिर आप बोल सकते हैं कि 2000 यूएसडीसी ऐड कर सकते हैं। तो आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पे टाइप करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ आपको यहाँ पे कंफर्म Deposit पे क्लिक करना है। जैसे ही आप कंफर्म Deposit पे क्लिक करेंगे आप देखेंगे 2000 यूएसडी मेरे वॉलेट में ऐड हो चुके हैं। आप कितने भी ऐड कर सकते हैं, सेम प्रोसेस फॉलो करना है। Deposit पे आपको क्लिक करना है, कंफर्म Deposit पे क्लिक करेंगे। आप एक दिन में दस हजार डॉलर तक ऐड कर सकते हैं। वापस से फिर अगले दिन आप ऐड कर सकते हैं अगर आपको ये फंड जीरो हो जाता है या फिर बोल सकते हैं कि लिक्विडेट हो जाता है। ये काफी अच्छा ऑप्शन है जिसको आप यूज करके फ्री का यूएसडी ऐड कर सकते हैं एंड इसमें अपना जो trading प्लानिंग है वो कर सकते हैं कि आपका जो प्लानिंग है वो अच्छे से वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा है। और अगर अच्छे से वर्क कर जाता है और आपको लगता है कि हाँ अब मैं इस लायक हो चुका हूँ कि अपना जो रियल पैसा है उसको यूज करके trading कर सकता हूँ, उसके बाद में आप जो रियल फंड है वो Deposit कर लीजिएगा। अगर आपको फंड Deposit करने में कोई भी समस्या आती है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं।